कंधों से मिलते हैं, कंधे कदमों से कदम मिलते हैं हम जलते हैं जब ऐसे तो दिल दुश्मन के हिलते हैं भारतिये फौज के शौर्य और साहस को क्या खूब बया किया है इस काने में जिसका सीधा संदेश उन नापाक दुश्मनों को जाता है जो भारत की किसी भी सीमा से लगते हूं लेकिन जब भारतिये फौज के कदम एक साथ उठते हैं तो दुश्मन के दिल मातर उन कदमों की आहट भर से तहल जाते हैं और कुछ ऐसी ही वीरता की मिसाल दी हमारे वीर जवानों ने कारगिल युद्ध में जिन्होंने सन 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए इस युद्ध में सफेद चोटियों को अपने लहू के सुर्ख लाल रंग से सीच कर विजय ध्वज यानी तिरंगे के रंग को और निखार दिया जिन्हों 26 जुलाई आज का दिन यानी विजय दिवस हमारे उन कारगिल युद्धाओं को समर्पित है जिन्होंने सन 1999 में भारत पाकिस्तान के कारगिल युद्ध में भारत को विजय दिलाए पूरी दुनिया इस वाद से अवगत है कि इस युद्ध की शुरुवाद भारत की सरजमी पर कबजा करने वाले पाक के नापाक इरादों की वज़े से हुई और हर बार की तरह दुनिया सच का साथ देने के लिए भारत के साथ खड़ी थी लगभग 16,000 फुट उचाई वाले पहाड आइने की तरह थे जहां से दुश्मन पहाड की चोटी पर बैठ कर भारत की हर गतिविधी को देख सकते थे इसलिए यह युद्ध भारत के लिए और भी एहम हो गया और इसकी जवाबी कारवाई के लिए भारत के दिगज सेना प्रमुखों की अगवाई में जल एवं वायु सेना ने ओपरेशन तलवार और ऑपरेशन सफेध सागर द्वारा थल सेना की सहाईता की जिसकी मदद से भारतिय थलसेना ने हथियारों के जखीरे के साथ सफेद बर्फ से ढगी उची स्पॉट चटानों पर अपने होसले और जजबे से दुश्मनों को मौत के चाधर में लपेट दे गए और इस तरह मात्र 20 से 25 वर्ष की ओसत आयू के युवा वीरों और जामबाजों ने अपनी बहादुरी से इतिहास के पन्नों पर अपने लहू से इस विजय दिवस की वीर गाथा लिखी यह विजय दिवस उनके बलिदान को समर्पित है और समर्पित है देश के हर उस नागरिक को जो प्रत्यक्ष और परोग्ष रूप से इसमें शामिल हुए आज इस कारगिल विजय दिवस पर समपूर्ण आयमसी परिवार समस्त देशवासियों को शुपकामनाई देता है और भारत की रीड यानि भारतिय सेना के अधम्य साहस को सलाम करता है भारत माता की जय वन दे मातरम गुड आयमसी अस्ते जंदेगी आयमसी